नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके साथ एक मिठाई की बूती अलग और नई सी रेसीबी लेकर आई हूँ जिससे आपके गर में बचा हुआ सामान भी इस्तेमाल हो जाएगा वो ऐसे ही खराब नहीं जाएगा और दूसरा ये बूती जल्दी जटपट बनकर तयार होती है और खाने में भी बेहधी टेश्टी सी होती है एक दम सौप्ट मुलायम सी बनकर ये तयार होती है तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाई तो यहाँ पर हमने मिठाई बनाने के लिए ये कुछ हमारे पास बचे हुए केले थे वैसे ये तीन-चैर दिन पुराने केले हैं क्योंकि ये पूरे इस तरह के ज़्यादा पक गए हैं तो कोई खाने के लिए इनको तयार नहीं है तो आप इस से मिठाई बना सकते हो वैसे ये केले जो है जितने पुराने बते जाते जाते हैं उतने ही और ज्यादा एल दी हो जाते हैं लेकिन वैसे खाने में पसंद नहीं आते हैं on you रख ली है तो यहां पर हमने gas की उपर एक कड़ाई रख ली है यहां पर दोस्तो एक बात आपको बतादेती हूँ ज़ादा बेटर है अगर आपके पास non-stick बरतन है तो आप non-stick बरतन ले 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 उसमें यह चिपकेगी कम और वैसा बरतन है तो भी यह बन जाएगी वैसा कुछ नहीं है लेकिन आपको non-stick में ज्यादा आसानी रहेगी तो यहाँ पर हमने एक बड़ा चमच इसमें गी डाल दिया है जो सबजी बनाने वाली चमच होती है वो और इसी के साथ में आम यहाँ पर डाल देंगे इसके अंदर 200 ग्राम आटा इसमें डेर सारे गी की जरूरत नहीं है पहल आप यह आटा देखी दोस्तों यह इस्तर का होना चाहिए बस इतना ही गी इसमें काफी है हमने और गीज में नहीं डाला है सिर्फ एक बड़ा चमच गी इसमें अमें लगा है अब इसको सेकना है लगवक 15 मिनिट तक तो जितना टाइम इसमें सेकने में लगेगा ना बस व इलाइची पाउडर लिया है इलाइची पाउडर से इसके अंदर बड़ी आसा फ्लेवर आ जाता है तो आप जरूर डालने थोड़ा सा इसकी बाद में बारी है इसमें आमने जो केले ग्राइंड करके लिए थे उसका पेष्ट डालने का तो इसी समय डालेंगे यहां पर और गैस का फ्लेम जो हमने एक तम कम रखा है बिल्कुल कम आच रखे उस समय जब आप यह पूरी सामगरी इसमें डाल रहे है अब इसी के साथ में इसमें अमें डालना है दोस्तो थोड़ा सा पानी तो पानी अमें कितना डालना है जितना हमने आटा लिया है उसी बरतन से हमने सेम आटे का डबल पानी ले लिया है अब थोड़ा सा food color इसके अंदर add करेंगे और उपर से हम यहाँ पर पानी डाल लेंगे पानी डालने के बाद में इसको अमें लगातार चलाना है छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है और gas का flame हमें कम ही रखना है तो पानी मैंने पूरा एक साथ डाल दिया आप इसको continue इसी तरीके से चलाते रहेंगे लेकिन gas का flame बिल्कुल दिमाई रखेंगे जब तक कि इसमें अच्छे से ये एकदम चिकना नहीं हो जाता है इसमें गुठली आनी बचनी चाहिए आप इसी तरीके से चलाते रहेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से एक सार हो जाएगा और ये तुरंत ही गाड़ा हो जाता है तो यहाँ पे अमने gas का flame बिल्कुल कम रखके इसको पका लेना है 2-3 मिनिट के लिए ज़्यादा समय पकने में अब इसमें नहीं लगेगा आटा अच्छे से पहले ही पक चुका था 2-3 मिनिट तक इसको बिल्कुल दिमियाज पर इसी तरीके से चलाते हो इपकाएंगे अगर आपको इसके अंदर अच्छी सी signing चाहिए तो यहाँ पे आप एक दो चमच गी डाले लेकिन मैं इसको इसी तर जमाऊँगे बिल्कुल कमगी में ये बनाना बता रही हूँ आपको बिल्कुल कमगी में ये बनकर तयार हो जाती है बहुती ज़्यादा टेस्टी बनती है जब आपको लगेगा कड़ाई में इस तरह से बिलकुल अच्छे से इखटा ओने लगा है तो समझ यह एकदम परफेक्ट बनकर तयार हो गया है अब इसको सेट करने के लिए रखेंगे तो उसके लिए ट्रेव अगेरा आप पहले से तयार करके रखें गी से ग्रीस करके रखें मैंने या पर मिठा अच्या फिर कटोरी गिलास की साहता से और उपर से अप इसमें ड्राइफ डॉट सकते हैं या फिर अन्दर भी आप इसके तोड़ी से ड्राइफ प्रूट मेक्स कर सकती हो तो मैंने उपर इसके उपर डेकुरेट करने के लिए कुछ पीषटा और बादाम की कत्रन लेली है इससे हम इसको बिल्कुल अच्छे से डेकोरेट करेंगे डेकोरेट करने के बाद में इसको या तो आप 3-4 गंटे के लिए रूम टेंपरेचर पे छोड़ दे या फिर आप इसको एक गंटे के लिए फ्रीज में रखते हैं सेट वने के लिए एक गंटे में बिलकुल अच्छे से यह तैयार होजाएगा है अभी इसको निकाल लेते हैं यहापे कट करे आपको दिखाऊंगी एक गंटे के बाद में भी LKC Soft रहती है लेकिन अगर आप इसको बनाने के बाद में और फ्रीज में रख देते हैं तो यह बिल्कुल अच्छे से सोलिड हो जाती है वैसे सकत नहीं होगी लेकिन अच्छे से सोलिड हो जाएगी आप बचे होगे के लिए से या फिर ताजा के लिए से भी इसको बना सकते हो आपको बहुत पसंद आएगी और अगर आपको आज की रेसीपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे रेसीपी को लाइक सेर कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले वीडियो देखने क के लिए अपना केमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद